दोस्तों, ये है दुनिया की सबसे अमीर राशि। साल 2022 से 2040 तक सातवें आसमान पर रहेगा इनका भाग्य। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में ज्योतिष शास्त्र की उन भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन पर भगवान शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि बन रही है। दोस्तों, इन राशियों का भाग्य अब साल 2022 से साल 2040 तक सातवें आसमान पर रहेगा। दोस्तों, इन राशियों को अब अपने जीवन में बहुत बड़ी सफलता, कामयाबी मिलने जा रही है। अब इनको अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता। इनके कुंडली में अब कई वर्षों के बाद ऐसा राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है, जिसके चलते भगवान शनिदेव इनके ऊपर बेहद प्रसन्न हो चुके हैं। आपके जानकारी के लिए बता दें कि इन राशियों की भक्ति को देखकर अब भगवान शनिदेव अपनी विशेष कृपा दृष्टि बरसा रहे हैं। साथ ही साथ माता लक्ष्मी जी की भी विशेष कृपा इनके ऊपर बनी रहेगी। अब इन राशि वाले लोग समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाबी हासिल करेंगे। दोस्तों, ये राशि वाले लोग अपने जीवन में भगवान शनिदेव की कृपा से दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करते हुए आगे बढ़ेंगे। लाइफ में होने वाले परिवर्तन इनके लिए बहुत खूबसूरत रहेंगे। शिक्षा, व्यवसाय, दाम्पत्य जीवन, नौकरी और कारोबार के क्षेत्र में अब इनको नई खुशखबरी मिलने की संभावना बन रही है। दोस्तों, इस दरमियान किसी के बहकावे में आके कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ना ले। जो भी फैसला ले सोच समझ कर ले, अन्यथा बने बनाए काम भी बिगड़ सकते हैं। दोस्तों, इस दरमियान आपको कार्य क्षेत्र में किस्मत का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। लॉटरी भी लग सकती है। समाज में आपको मान सम्मान मिलेगा। साल 2022 से साल 2040 तक अब आपको अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता। अमीर बनने के कई सुनहरे राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है। लॉटरी भी लगेगी और वैवाहिक जीवन में खुशियां भी प्राप्त होंगी। संतान की ओर से कोई उपहार आपको मिलेगा। किस्मत चमक सकती है। साथ ही साथ सभी रुके हुए कार्य अब भगवान शनिदेव की कृपा से पुनः शुरू होने वाले हैं। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। ऑफिस के क्षेत्र में आपको पदोन्नति मिल सकती है और व्यापार में चली आ रही परेशानियां अब भगवान शनिदेव की कृपा से दूर होंगी। धन के नए स्रोत नजर आएंगे। प्रतियोगी परीक्षा में आपको जल्द सफलता प्राप्त हो सकती है। और दोस्तों, बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से साल 2022 से साल 2040 तक आपको दुगना धन लाभ हो सकता है, यानी कि आप इस दुनिया में से सबसे खुशनसीब राशियों में से एक रहेंगे।
और इसलिए अब आपको अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि कई तरह के राजयोग और धनयोग बन रहे हैं और विशेष रूप से भगवान शनिदेव की विशेष कृपा बनी रहेगी। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं कि आखिर वो भाग्यशाली राशियां कौन सी है जिनकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको निवेदन है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सबसे पहले जो राशि आती है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातकों को अब आपके जीवन में जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। सभी प्रकार के दुख तकलीफ भगवान शनिदेव की कृपा से दूर होंगे। कई प्रकार के संकट आपके दूर होंगे। आप अपने जीवन में दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करते हुए आगे बढ़ेंगे। अब आपके जीवन में कई तरह के चेंजेस देखने को मिलेंगे और समय आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। भगवान शनिदेव और माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर जबरदस्त बरसने वाली है। खुशियां कदम चूमेंगी और जिन लोगों के अब तक शादी विवाह के योग नहीं बन रहे हैं, अब उनके लिए अच्छे रिश्ते आएंगे। इसलिए तो कहा है दोस्तों, यह है दुनिया की सबसे अमीर राशि। साल 2022 से साल 2040 तक सातवें आसमान पर रहेगा इनका भाग्य। अब इनके किस्मत को भाग्य का साथ मिलेगा। इनके ऊपर भगवान शनिदेव की विशेष कृपा बनी रहेगी। नौकरी में सैलरी में वृद्धि होंगी। नौकरी मिलने की संभावना बनी हुई है। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों, वो आपको बता दे, वो है सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। अनेक जगहों से धन का लाभ होगा। खुशखबरियां मिलने वाली है। कई प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। किस्मत भी अब आपकी बदलने वाली है। आपको अपने जीवन में अनेक प्रकार की खुशियां मिलने वाली है। भगवान शनिदेव की कृपा से अब आपको कोर्ट कचहरी के कार्यों में जबरदस्त जीत हासिल हो सकती है। सामाजिक क्षेत्र में मान सम्मान की प्राप्ति होंगी। अब आपके लिए कई महत्वपूर्ण कार्य बनेंगे। वाणी पर मिठास आएंगी और वाणी के द्वारा आप महत्वपूर्ण कार्य करते नजर आएंगे। दोस्तों, बता दें कि अब भगवान शनिदेव की कृपा से आपको दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, विशेष रूप से अब आपको अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता।
धन से मालामाल बनने से कोई नहीं रोक सकता। जो भी कार्य रुका था, जो भी कार्य पेंडिंग था, अब उसमें सफलता प्राप्त होंगी। जी हाँ दोस्तों, अब अगली जो राशि आती है दोस्तों, वो है कन्या राशि। कन्या राशि, अब आपको बता दें कि आपके ऊपर भगवान शनिदेव और माता लक्ष्मी की विशेष कृपा बनी रहेंगी। अब आपको जल्द कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है, जिससे आपका मन काफी प्रसन्न रहेगा। दोस्तों, अब आप भगवान शनिदेव और माता लक्ष्मी की कृपा से अनेक सुख सुविधाओं की प्राप्ति करेंगे, कारोबार का विस्तार कर पाएंगे, कारोबार व्यापार के क्षेत्र में जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। धन लाभ से आप काफी ज्यादा धन अर्जित कर पाएंगे और इसमें लॉटरी सट्टा में विशेष रूप से लाभ मिलता नजर आएगा। दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेंगे। इसलिए तो कहा है दोस्तों, यह है दुनिया की सबसे अमीर राशि। साल 2022 से साल 2040 तक सातवें आसमान पर रहेगा इनका भाग्य। दोस्तों बता दें कि अब आपके ऊपर भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी। इसके अलावा सैलरी में वृद्धि और बढ़ोतरी के योग बन रहे हैं और भगवान शनिदेव का नाम लेके कोई भी कार्य की शुरुआत करेंगे, आपको सफलता शत प्रतिशत मिलेगी। दोस्तों अगली जो राशि आती है दोस्तों, बता दें कि वो है धनु राशि। अब इन राशि वालों के लिए बेहद शुभ रहने वाला है। इनके कार्य क्षेत्र में इनके जो बड़े अधिकारी है उनका सपोर्ट और सहायता मिलेगी। समाज में मान सम्मान मिलेगा, समाज में मान में बढ़ोतरी देखने को मिलेंगी। नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। आपके लिए आने वाला समय भगवान शनिदेव की कृपा से बेहद शुभ रहने वाला है। व्यापारी वर्ग के लोगों के लिए अधिक धन लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। आप अपने जीवन में सिर्फ और सिर्फ तरक्की करेंगे। व्यापार के क्षेत्र में आपको उन्नति मिलेगी। समय के साथ साथ आपको जीवन में नया परिवर्तन देखने को मिलेगा। पदोन्नति और वेतन में वृद्धि के योग बन रहे हैं। इस समय में आप अपने कार्यक्षेत्र में बेहद सफलता प्राप्त करेंगे। अगली जो राशि आती है दोस्तों, वो है मकर राशि। मकर राशि वाले जातकों को बता दें कि अब आपको भगवान शनिदेव का आशीर्वाद और वरदान प्राप्त हो चुका है। अब आपको अपने जीवन में खुशियां ही खुशियां मिलने वाली है। भगवान शनिदेव और माता लक्ष्मी की कृपा से अब आपको जीवन में दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की करने का सुनहरा मौका मिलेगा।
अच्छे परिणाम आपको मिलने के योग बन रहे हैं। प्रभावशाली लोगों के साथ आपका संपर्क आएगा। आपका आत्मविश्वास इस समय में बढ़ेगा। आपकी आर्थिक स्थिति इस समय में जबरदस्त सुधर सकती है। संपत्ति के कार्यों में अच्छा फायदा मिलेगा। जमीन प्रॉपर्टी की खरीदारी करेंगे, नए वाहन की खरीदारी करेंगे और साथ ही साथ घर की सुख सुविधाओं में वृद्धि करेंगे। कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं जो आपके लिए काफी फायदेमंद हो सकता है और इस समय में प्रेम संबंध में मधुरता देखने को मिलेगी। अब अगली यानी जो राशि है दोस्तों वो है मीन राशि। मीन राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। कामकाज के मामलों में सफलता हासिल होंगी। वरिष्ठ लोगों से आपके संबंध बेहतर होंगे। कार्य क्षेत्र में वरिष्ठ अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। वे आपके काम से काफी प्रसन्न रहेंगे। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं कारगर साबित होगी। घर परिवार का माहौल काफी अच्छा रहने वाला है। नए लोगों से मुलाकात होंगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। समाज में काफी लोकप्रियता हासिल होंगी और इस समय में भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि बरसेगी। अगली जो राशि आती है दोस्तों वो है तुला राशि। तुला राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेगी। अब दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता। बता दें कि अब विशेष रूप से आप कई प्रकार की सुख सुविधाएं प्राप्त करेंगे। पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आपको विशेष सफलता प्राप्त होंगी। स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं दूर होंगी। शिक्षा के क्षेत्र में आप जबरदस्त लाभ कमा पाएंगे। आपको बेहतर नौकरी मिलने की संभावना बन रही है। आप जो भी निर्णय लेंगे वो सही साबित होगा। आपके वाणी में मिठास आएगी। इसलिए तो कहा है दोस्तों, यह है दुनिया की सबसे अमीर राशि। साल 2022 से 2040 तक सातवें आसमान पर रहेगा इन राशियों का भाग्य। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि विशेष रूप से उपलब्धियां प्राप्त होंगी। वैवाहिक जीवन में उत्तम सुखों का लाभ मिलेगा। संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। अविवाहित जातकों को नए रिश्ते आएंगे। घर में सुख सुविधाओं में वृद्धि होंगी। वही प्रेम जीवन में खुशियां और मधुरता आएगी। अनेक जगहों से बड़ा धन लाभ हो सकता है।
जीवन में चल रही परेशानियां अब भगवान शनिदेव की कृपा से अब दूर होने वाली है। अनेक प्रकार की कामयाबी आप हासिल करेंगे। इन राशियों के ऊपर भगवान शनिदेव की विशेष कृपा दृष्टि रहेगी। इसलिए तो कहा है दोस्तों, यह है दुनिया की सबसे अमीर राशि। साल 2022 से 2040 तक सातवें आसमान पर रहेगा इन राशियों का भाग्य। दोस्तों, कमेंट में लिखिएगा जय शनिदेव और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिएगा।